दोस्तों, क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप अपने पैरों का मैल निकालना चाहते हैं नहाने के वक्त लेकिन नहीं निकल पाता है? या फिर कभी भी आप जब भी मैल छुड़ाते हैं तो आपका पैरों का मैल नहीं निकलता है? तो आज मैं आपको एक तरीका बताऊँगी जिससे आप अपने पैरों का मैल इसी तरह से जैसे मैं अभी छुड़ा रही हूँ ना और इतना सारा मैल निकल रहा है, तो आपके भी पैरों से जो भी मैल, धूल, मिट्टी, गंदगी चिपक गई है ना, वो सारा का सारा निकल जाएगा बड़े ही आराम से। बस एक उपाय आपको करना होगा, जैसे जैसे मैं आपको बोलूँगी ना वैसे ही आपको फॉलो करने होंगे मेरी बातों को, और आपके पैरों का जो मैल है वो आराम से निकल जाएगा बिल्कुल इस तरीके से। तो दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए मेरे ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए। फीड से जुड़ी हुई वीडियो आती है मेरे चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आपको यूज़फुल लगती है, किसी को लगता है कि आप उसको देते हैं, किसी को शेयर करिए अगर किसी को मेरी इस वीडियो की ज़रूरत है तो। तो चलिए आज मैं बताती हूँ कि कैसे कैसे आपको करना है कि आपके पैरों से मैल हट जाएगी पूरी तरह। पैरों में मैल किसका नहीं जमता है आप ये बताएँ। हर इंसान, छोटा बड़ा, बच्चा बूढ़ा, हर कोई बाहर अंदर, घर के बाहर खेलता कूदता है, धूल मिट्टी गंदगी चिपकती है। ऐसे में अगर आप नहाने जाते हो, नहाने के वक्त आप अगर साबुन लगाते हो, आप सन से भी अपने पैरों को रगड़ते हो, फिर भी आपका मैल नहीं छूटता है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप रात को, यानी कि रात के वक्त ना अपने पैरों में तेल लगा लीजिए, या फिर आपके शरीर में जहाँ भी गंदगी है ना, जहाँ का आपको मैल छुड़ाना है, वहाँ आप अच्छे से सरसों का तेल लगा लीजिए। सरसों का तेल ही सजेस्ट करूँगी क्योंकि मैं वही लगाती हूँ। और सरसों का तेल लगा लीजिए। नेक्स्ट डे आप जैसे पानी वगैरह का काम कर रहे हैं ना, तो पानी वगैरह का काम, जैसे हम महिलाएँ हैं ना, हम लोग को क्या है, हम लोग को नहाने के पहले ढेरों काम होते हैं पानी से जुड़े हुए। किचन में तो खड़े खड़े हो जाता है, लेकिन कपड़ा धुलना है, घर साफ़ करना है, पानी से जुड़ा हुआ बच्चे लोग को नहलाना है, कपड़ा धुलना है, तो इस तरह के बहुत सारे काम होते हैं जिससे हमारे पैर धीरे धीरे गीले होते रहते हैं। या फिर अगर हम लोग नहाने भी जाते हैं तो नहाने वक्त भी हम लोग को बाथरूम में बहुत सारे काम होते हैं जो कि करते करते हमारा पैर गीला हो ही जाता है। और इस तरह से जब गीला हो जाता है ना, तो उसके बाद हम लोग को पैर का मैल छुड़ाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। तो ये जो वीडियो है ना, वो पुरुषों के लिए भी मैं बता दे रही हूँ कि अगर आप लोग को मैल छुड़ाना है तो आप एक उपाय कर सकते हैं। ये लेडीज़ और जेंट्स दोनों के लिए। एक दिन पहले आप सरसों तेल लगाइए और नहाने के वक्त अपने पैरों को थोड़ा देर पानी में डाल डाल के छोड़ दीजिए। मतलब ऐसा नहीं है कि आप पानी में डुबा के रखिए, आप चाहे तो डुबा भी सकते हैं, ठंडे पानी में भी डुबा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप इसके लिए स्पेशल गर्म पानी करिए, बिल्कुल भी नहीं। आप ठंडे पानी में भी कर सकते हैं, मतलब जो पानी से आप नहा रहे हैं उस पानी में भी पैरों को डिप कर सकते हैं। या फिर कुछ देर बाथरूम में चले जाइए, कुछ कुछ काम करते रहिए, पैर गीले ही रहेंगे। गीले रहना है यानी इसे दो से चार मिनट या पाँच मिनट भी छोड़ सकते हैं। धीरे धीरे आप ना उसको छुड़ाइए मैल को, तो आपका आराम से रिमूव हो जाएगा। मेरा इतना ज़्यादा कैसे निकल रहा है वो मैं आपको बता रही हूँ।
मैं किचन में जैसे सारा काम ख़त्म हो गया, उसके बाद मैं गई बाथरूम में, बहुत सारे कपड़े वगैरह होते हैं तो बच्चे लोग को नहला ली तो मेरा पैर पानी में गीला हुआ, दोनों बच्चे को नहलाई, पानी से पैर मेरा गीला हो रहा है। उसके बाद फिर आ, मैं फिर कपड़े वगैरह धुली, फिर मैं नहाई, फिर कपड़े वगैरह धुली, फिर निकली। तो इस दौरान ना मेरा जो पैर है वो काफ़ी ज़्यादा गीला हो गया था और जब मैं नहा के निकली थी ना तब मैं बैठी थी तो मैं ऐसे ही रगड़ रही थी तो देखी कि मेरा मैल छूटने लगा। तो कभी कभी ऐसा होता है ना कि नहाने के बाद भी मैल छूटता है तो आप जब छूट रहा है तो उसको छुड़ा लीजिए, छुड़ाने के बाद जाइए फिर से पैर धुल लीजिए। तो मैं यही कर रही थी, मैं नहाई थी और मेरा पैर काफ़ी ज़्यादा फूल गया था। उस वक्त तो मैं ध्यान नहीं दी, लेकिन देख सकते हैं कि आप मेरा जो पैर है वो काफ़ी ज़्यादा पैरों से मैल निकला और काफ़ी ज़्यादा मैं उसको निकाली भी हूँ। उसके बाद मैं यहाँ बाथरूम में आई थी ताकि मैं अपने पैरों को धुल सकूँ। तो अगर आपके साथ ये वाली प्रॉब्लम है ना तो आप एक दिन पहले तेल लगाइए, उसके बाद अगले दिन पानी को डिप करिए या फिर नहाने वक्त साबुन वगैरह लगाइए, थोड़ा देर पानी में उसको फूलने दीजिए, कम से कम पाँच मिनट तो फूलने दीजिए, यानी कुछ कुछ काम कर लीजिए बाथरूम में पानी वाला ही। तो इससे आपके पैर जो है ना वो फूल जाते हैं और आराम से आपकी मैल वो निकल जाती है। बहुत ही अच्छे से आपका ज़्यादा ज़्यादा मैल निकलेगा, कितना भी क्यों ना मोटा परत जम गया हो, आपके पैरों से मैल निकल ही जाएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, दूसरे लोग को भी लाभ मिलेगा। Okay, thank you.